बरेली के थाना मीर गंज च्छेतर से दिल को दहला देने वाली घटना सामने आई है। मामला इस्थानी अथाना च्छेतर के ग्राम फिरिया खुर्द से जुड़ा है। यहां के रहने वाले सिसू पाल गंगा राम पुत्र भजन लाल की दिन दहाडे किसी ने हत्या कर दी और शब को परोरा के जंगल इस्थित एक सीसम के पेड़ से लटका दिया। अमरतक के दोनों हाथ पीछे रस्थी से बंदे हुए थे। इस बात का मुआइना लगाया जो रहा है कि शायद हत्या कहीं और की गई है। तथा हत्या को आत्म हत्या का रूप देने के लिए शब को यहां लाकर टांग दिया हो। जल्दवाजी में हत्यारे हाथ की रस्ती खोलने से पहले ही भाग गए हो। सबाल उठता है डिग्री कॉलेज में लगे सीसी टीवी कैमरे भी खराब है। अनूबिस डिग्री कॉलेज से लगबग 500 मीटर पीछे एक बाग है जिस बाग में अधेर व्यक्ती का सब पेड़ से लटका हुआ पाया गया है। मौके पर पहुँची पुलिस ने सब को कपचे मेले कर पोस्ट माटम के लिए भेजा जैसे ही ये सूचना घर में पहुँची कहराम मच गया। सूचना पर मीरगंज सीओ छेतरादिकारी राजकुमार मिस्र थाना प्रबारी देवराज बदरोगा सत्वी सिंग मैफोस घटना इस्तलवर पहुँचे और शब को पेड़ से नीचे उतरवाया और शब को पोस्ट माटम के लिए बरेली भेजा। सूचना पर फॉरेंसिंग टीम ने भी नमूने एकत्र किये। आक्टर की साथे हो चुकी है एक बी बच्च्चों की साथे हो जबИ एक बच्चों की साथे हो जिए principle काउर हुचाम है। लड़का आपको लगता गशियों और अपको की पुछो के साथे हो चोगी हो कि jeszcze को तो किसी के तक नहीं चलता है ड़ादकों मेरी जलत रहता है कि हमारों काम है शुक्ति को सबसे भलाई भलाई यह हमारी बुराई को चीज़ है घर से काश निकले गए बाइट कहां करें थाना चेत्र मीरगंज के एक गाउं में एक विक्ति का सव प्रड़ से लटका हुआ फ्राप्त हुआ है जिनकी पहंचान हो गई है उनकी परजिनों की इसकी सूचना दे दी गई है परजिनों ने अभी कोई तहरीर खाने पर नहीं दी है घटना के बास्तवी करणों की जानकरी लिए जो है उसकी सबका पूस्माटम कराये जा रहा है तदमसर करवा ही सुनिशित कराये जाएगी